हम सभी लोग अपने स्कूल टाइम से ही एक स्टोरी सुनते चले आ रहे हैं कि पुराने समय के लोग ये मानते थे कि हमारी अर्थ असल में फ्लैट है, और फिर क्रिस्टोफर कोलंबस नाम का एक एक्सप्लोरर दुनिया के सफर पर निकलता है, तभी जाकर हमें पता चलता है कि हमारी दुनिया फ्लैट नहीं बल्कि गोल है। सही गलत, क्योंकि अपने पूरे सफर के दौरान क्रिस्टोफर कोलंबस ने ये कभी भी प्रूव नहीं किया कि हमारी अर्थ असल में गोल है, बल्कि अमेरिका के बड़े बड़े ऑथर्स ने ये भ्रम फैलाया था कि क्रिस्टोफर कोलंबस वो पहले इंसान थे जिन्होंने हमारे अर्थ को गोल होने का प्रूव किया था। तो क्या सच में हमारी अर्थ गोल नहीं बल्कि फ्लैट थी? और अगर ऐसा नहीं था तो ये फ्लैट अर्थ थ्योरी का जन्म कहाँ से हुआ था? और तो और आज की सोसाइटी के लोग ये क्यों बिलीव करते हैं कि हमारी अर्थ असल में फ्लैट है? जानने के लिए पूरी वीडियो एंड तक जरूर देखिएगा। आप लोग जरा ये फोटोज पे नजर डालिए और देखिए कि ये कुछ वो प्रूव हैं जो ये पुष्टि करते हैं कि हमारी अर्थ गोल है। और ये डायग्राम्स और फोटोज असल में क्रिस्टोफर कोलंबस से भी पहले के महान एस्ट्रोनॉमर्स और फिलोसोफर की देन है। इसके साथ साथ एंशिएंट ग्रीस के फिलोसोफर 3rd century में ही ये प्रूव कर चुके हैं कि अर्थ स्फेरिकल शेप की है, जिससे ये प्रूव से होता है कि पुराने जमाने के महान विद्वान लोगों को ये अंदेशा था कि हमारी अर्थ फ्लैट नहीं बल्कि गोल है। लेकिन जो मॉडर्न फ्लैट अर्थ थ्योरी जो आज हम सुनते चले आ रहे हैं उसका ओरिजिन होता है 1840s के पीरियड के दौरान, जब एक British writer Samuel Birley Rowbotham Zetetic Astronomy Earth Not a Globe नाम की एक बुक पब्लिश करते हैं और अपनी इसी बुक में सैमुअल स्फेरिकल अर्थ को क्रिटिसाइज करते हैं और अपनी खुद की फ्लैट अर्थ थ्योरी प्रपोज करते हैं। और इस मॉडर्न फ्लैट अर्थ थ्योरी के हिसाब से हमारी अर्थ असल में गोल नहीं बल्कि सर्कुलर डिस्क शेप की है, जिसमें नॉर्थ पोल असल में इस डिस्क के सेंटर में है और पूरी डिस्क के एंड में चारों तरफ बर्फीली दीवार है जो कि असल में एंटार्क्टिका है। और जो आप यूएन फ्लैग में जो लोगो देखते हैं उस लोगो में भी नॉर्थ पोल को मिडिल में ही दिखाया गया है। इसके साथ साथ फ्लैट अर्थ थ्योरी के बिलीवर ये भी क्लेम करते हैं कि सन और मून भी बस 50 किलोमीटर डायमीटर के हैं, जो कि हमारी फ्लैट अर्थ के ऊपर कुछ इस तरह घूमते हैं, जिसकी वजह से अर्थ पर दिन और रात होती है, जैसे कि एक स्पॉटलाइट वर्क करती है। और तो और सबसे हैरानी की बात यह है कि फ्लैट अर्थ थ्योरी पर बिलीव करने वाले लोग ये मानते हैं कि इस दुनिया में ग्रेविटी नाम की चीज एग्जिस्ट ही नहीं करती,
क्या साबित करना चाहता है तू? क्या साबित करना चाहता है तू?
बल्कि उसकी जगह पर क्योंकि ये डिस्क शेप अर्थ काफी तेजी से ऊपर की तरफ एक्सेलरेट कर रही है, इसलिए हमें ऐसा महसूस होता है कि यहाँ पर ग्रेविटी मौजूद है। अगर इस टाइम पर न्यूटन जिंदा होते और उन्हें फ्लैट अर्थर के इस ग्रेविटी के रीजन के बारे में पता होता तो वो शायद दोबारा से मर जाना ही पसंद करते। वेल, आज से कुछ सालों पहले 1950s के टाइम पर ब्रिटेन में सिर्फ 4000 लोगों का ग्रुप ही इस फ्लैट अर्थ थ्योरी पर विश्वास करता था, लेकिन आज के टाइम पर इंटरनेट और सोशल मीडिया की वजह से काफी ज्यादा लोग इस फ्लैट अर्थ थ्योरी पर विश्वास करते हैं। और तो और ये फ्लैट अर्थर ये रीजन देते हैं कि आप चाहे जितनी दूर या ऊंचाई से हॉरिजॉन की तरफ देखें, आपको कहीं भी अर्थ का कर्वेचर या फिर अर्थ कर्व होते नहीं दिखेगा। इसके अलावा फ्लैट अर्थ थ्योरी पर विश्वास करने वाले लोग ये बोलते हैं कि जो राउंड अर्थ की इमेजेस इतने सालों से हम देखते आ रहे हैं वो असल में पूरी दुनिया में झूठ और छल फैलाने के लिए स्प्रेड करी गई है। चलिए एक मिनट के लिए ये मान लेते हैं कि अर्थ फ्लैट है। एक मिनट थोड़ा ज्यादा हो गया। अगर हमारी अर्थ फ्लैट है और सन और मून दोनों ही अर्थ के ऊपर एक स्पॉटलाइट की तरह घूमते हैं, तो उस केस में भले ही सन या मून हमारी तरफ फोकस करे या नहीं, लेकिन अर्थ के फ्लैट होने की वजह से सन हमेशा अर्थ के किसी भी एंगल से विजिबल होगा। यानी कि भले ही सन अर्थ के अमेरिकन साइड पर फोकस कर रहा हो, लेकिन फिर भी फ्लैट अर्थ की वजह से इंडियन रीजन में रहने वाले लोग भी सन को देख सकेंगे, वो भी रात के वक्त भी। लेकिन अगर आप अपने इर्द गिर्द देखें तो असलियत में ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता। इसके साथ अगर हमारी अर्थ सच में फ्लैट होती तो हमारी अर्थ पर मौजूद ग्रेविटी भी बिल्कुल भी इस तरह काम नहीं करती जिस तरह वो अभी काम करती है, क्योंकि फ्लैट अर्थर ये बिलीव करते हैं कि ये डिस्क शेप फ्लैट अर्थ बहुत तेजी से ऊपर जा रही है, जैसा कि आप पहले ही से जानते हैं, क्योंकि किसी भी ऑब्जेक्ट की सेंटर ऑफ ग्रेविटी बिल्कुल मिडिल में होती है। तो इस फ्लैट अर्थ के केस में इसकी सेंटर ऑफ ग्रेविटी इसके बिल्कुल मिडिल में होगी, जिसकी वजह से फ्लैट अर्थ पर मौजूद सारा पानी बिल्कुल सेंटर में सक हो जाएगा और इस फोर्स की ही वजह से फ्लैट अर्थ पर मौजूद ट्रीज भी डायगोनली ग्रो होंगे, ना कि स्ट्रेट। और तो और फ्लैट अर्थ होने की वजह से कोई भी Space Mission या जीपीएस टेक्नोलॉजी भी मुमकिन नहीं हो पाती, क्योंकि ये नियरली इम्पॉसिबल होता है एक सैटेलाइट के लिए कि वो एक फ्लैट अर्थ के इर्द गिर्द चक्कर लगाए। इसके साथ साथ क्योंकि हमारी फ्लैट अर्थ पर ग्रेविटी एग्जिस्ट नहीं करती, तो इस केस में अर्थ पर मौजूद एटमॉस्फेरिक गैसेस भी एग्जिस्ट नहीं करेंगी, क्योंकि ये ग्रेविटी ही है जो हमारे अर्थ पर मौजूद एटमॉस्फेरिक गैसेस को होल्ड करके रखती है। और बिना एटमॉस्फेरिक गैसेस के हमारा आसमान हमेशा काला ही नजर आएगा, क्योंकि ये एटमॉस्फेरिक गैसेस ही हैं जिसमें सन से आ रही लाइट स्कैटर होती है और हमें स्काई ब्लू दिखता है। लेकिन अगर आप बाहर नजर डालिए और देखिए आसमान अभी भी नीला है। चलिए अब बात करते हैं कुछ logical reasons flat earth exist ना करने के। आप सभी लोग ये जानते हैं कि बाकी सारे प्लैनेट गोल हैं और जो लोग नहीं भी मानते हैं वो टेलीस्कोप का इस्तेमाल कर सकते हैं प्लैनेट्स को देखने के लिए। तो इस केस में कितना ज्यादा इलॉजिकल नहीं दिखेगा कि हमारे सोलर सिस्टम में बाकी सारे प्लैनेट्स स्फेरिकल शेप के हैं सिवाय हमारी अर्थ के। और अगर सर्च में फ्लैट अर्थर हमेशा से ये बिलीव करते हैं कि अर्थ का एज क्रॉस करने पर आप अर्थ से बाहर Space में गिर जाएंगे, तो आज तक पूरे इतिहास में हमने ऐसा होते क्यों नहीं सुना? और अगर सच में हमारी अर्थ फ्लैट होती तो हमारे अर्थ पर क्लाइमेटिक कंडीशन पर भी काफी ज्यादा असर पड़ता और तो और हमारे टाइम जोन्स भी बिल्कुल ही अलग होते। लेकिन आपको डरने की कोई भी जरूरत नहीं है। फिलहाल हमारा आसमान भी नीला है, पेड़ अभी भी सीधे ग्रो कर रहे हैं और आप फोन उठाकर आज भी जीपीएस जैसी टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल बड़ी आसानी से कर सकते हैं, जो ये पुष्टि करता है कि हमारी अर्थ गोल ही है। असल में मसला ये है कि जो फ्लैट अर्थर ये बिलीव करते हैं कि हमारी अर्थ असल में डिस्क शेप है, उनके पास अर्थ फ्लैट साबित करने के रीजन बहुत कम है, बल्कि उनके पास कोई साइंटिफिक रीजन ही नहीं है। वो बस अर्थ को फ्लैट इसलिए मानते हैं क्योंकि उन्होंने कभी अर्थ का कर्वेचर देखा ही नहीं। इसी वजह से वो अपने सामने मौजूद हजारों साइंटिफिक रीजंस जो ये पुष्टि करते हैं कि हमारी अर्थ असल में स्फेरिकल शेप की है, वो अक्सर इन्हीं रीजन को नजरअंदाज ही कर देते हैं। तो आपको क्या लगता है हमारे अर्थ के शेप के बारे में? क्या सच में हमारी अर्थ फ्लैट है या फिर आप हमारी अर्थ को एक नॉर्मल राउंड ही मानते हैं? अपनी राय कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। और अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन दबाना बिल्कुल भी ना भूलें।